Good morning everyone. सो आज हम डिस्कस करेंगे 4 December के Current Affairs और इस वीडियो को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. सो आगे बढ़ते हैं सेशन में। सेशन को आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि कल मंडे से, मंडे जो है हमारा 9 बजे नाइन ए एम हमारी जो क्लास होगी बेस्ट थाउजेंड Current Affairs का पार्ट वन आने वाला है, ठीक है। बेस्ट थाउजेंड Current Affairs का पार्ट वन आएगा, बहुत लंबी क्लास होगी तो ध्यान से देख लेना इस क्लास को। और सैटरडे यानी कि आज शाम को नाइन पी एम, ठीक है, हमारी G S, G S G K की जो है आपकी मैराथन क्लास होगी रात को 9 बजे, ठीक है। तो इन क्लासेस को ज्वाइन करना मत भूलना। और प्लस आप मुझे जो है डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। सारी जानकारी जितने भी लेक्चर्स होते हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर शेयर कर दी जाती है। Dr Vipan Goyal के नाम से आपको ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम चैनल यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली एट्टी थाउजेंड प्लस, यहाँ पे वैसे तो 89 के आसपास पहुँच चुके हैं, बट अदरवाइज़ यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। और प्लस आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं Dr Vipan Goyal के नाम से। तो इन सोशल मीडिया के ऊपर आप मुझसे बात कर सकते हैं, कोई भी आपको चीज़ पूछनी है पता कर सकते हैं। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, one is the ten thousand M C Q course, ऐसे ही हमारा जी एस कोर्स आता है। टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर हमने जो है चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज जो है एमसीक्यू डिस्कस की हैं बहुत डिटेल में। और gs course के अंदर जो है हमने थियरी टॉपिक डिस्कस किया है, टॉपिक को डिटेल में थियरी डिस्कस करी है। तो दोनों कोर्सेज जो आपके अवेलेबल हैं वो हमारे Study IQ ऐप के ऊपर हैं। तो करना क्या है आपको, Study IQ की ऐप आपको डाउनलोड करनी है, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, नहीं तो लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। जैसे ही आप डाउनलोड करते हैं आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज। होम पेज के बाद यहाँ पे दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे दिखेगा व्यू ऑल का बटन। व्यू ऑल का बटन को दबाना, जैसे ही आप देखेंगे ये कोर्स आपको तीसरे चौथे नंबर पे दिखेगा और यही कोर्स आपको टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स भी आपको तीसरे चौथे नंबर पे आपको दिख जाएगा। तो इन कोर्सेज को परचेज करके आप अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। gs course के अंदर जो है आपको एक कूपन कोड लगाना है वी आई पी फाइव हंड्रेड, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और टेन थाउजेंड में एक कूपन कोड लगाना है जो आपको स्क्रीन के ऊपर ब्लिंक कर रहा होगा जब आप ऐप डाउनलोड करते हैं या आप ऐप ओपन करते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हुआ regarding any course, regarding any जो है हमारे कोड के बारे में कुछ पता नहीं है, तो आपको मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक के ऊपर मैसेज करके बात कर सकते हैं और कोई भी जानकारी मेरे से ले सकते हैं। तो start with the first question. पहला आज क्या कहता है जी question, Bahrain grand prix 2020 जो है किसने जीता है? बहरीन ग्रैंड प्रिक्स जो है का 2020 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है लुइस हैमिल्टन ने। तो इस साल की तो सारी मैक्सिमम एक्सरसाइज ही इन्होंने, जो एक्सरसाइज बोल रहा हूँ मैं, ग्रैंड प्रिक्स इन्होंने ही जीती हैं। तो आंसर इसमें बी, बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। मर्सिडीज़ के खिलाड़ी हैं ये, ठीक है, मर्सिडीज़ के, और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? ग्रेट ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं, ग्रेट ब्रिटेन से। This is very very important, clear, याद रखना है आपको, या ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। Uh, ये है आपका आंसर, that means answer इसमें से बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, बी ऑप्शन।
विराट कोहली जो है एक क्विकेस्ट बेस्ट बैट्समैन बन गए हैं जिन्होंने बाईस हज़ार का आंकड़ा पार किया है इंटरनेशनल रन्स में, और ये अचीव करने वाले जो हैं कितने मैचों में इन्होंने ये जो आंकड़ा है अचीव किया है। इन्होंने सचिन तेंदुलकर का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। सचिन तेंदुलकर को तो 493 गेम्स खेली थी तो उनके बाईस हज़ार रन पूरे हुए थे और इन्होंने चार सौ बासठ गेम में पूरा कर लिया है बाईस हज़ार का आंकड़ा। तीसरे नंबर पे थे ब्रायन लारा। ब्रायन लारा ने जो है पाँच सौ ग्यारह, पाँच सौ ग्यारह जो है मैचेस में जो कवर किया था। सो आंसर इसमें four sixty two is the correct answer. Virat Kohli जो है इंडियन टीम के जो है हमारे कैप्टन हैं, इंडियन मैन टीम के कैप्टन हैं, क्रिकेट टीम के। आईसीसी की बात कर सकते हैं, आईसीसी के जो चेयरपर्सन अभी रिसेंटली अपॉइंट किए गए थे that is Greg Barclay. Greg Barclay जो है अपॉइंट किए गए थे। और सीईओ कौन है यहाँ के? मनु सानी, मनु सानी। और इनके जो हेडक्वार्टर हैं that is the Dubai, Dubai UAE के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। तो 462 is the correct answer. Bhagyanagar जो है हाल ही में न्यूज़ में था, ये कौन से शहर का नाम रखने की बात कर रहे हैं? भाग्यनगर। भाग्यनगर बोल रहे हैं कि हम हैदराबाद का नाम चेंज करके भाग्यनगर कर सकते हैं। सो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। हैदराबाद जो है कैपिटल किसकी है? तेलंगाना की। तेलंगाना की जो है कैपिटल है। क्लियर। अब हैदरा तेलंगाना की कैपिटल है तो तेलंगाना की बात करते हैं तो तमिलसाई सौंदरराजन यहाँ के गवर्नर हैं और सीएम कौन है यहाँ के? That is K Chandrashekar Rao, K Chandrashekar Rao. और यहाँ पे आपके तेलंगाना के अंदर जो है महावीर, महावीर हरीना, महावीर हरीना वानस्थाली, वानस्थाली नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है और मृगावानी, मृगावानी नेशनल पार्क देखने को मिलता है और कासू ब्रह्मनंदा, कासू ब्रह्मनंदा, ठीक है, कासू ब्रह्मनंदा रेड्डी जो है आपको ये नेशनल पार्क देखने को आपको मिलता है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर हैदराबाद। नेक्स्ट है इट्स पापा बोएबा डायोप जो है ये इनका हाल ही में देहांत हो गया है। ये कौन सी टीम के फुटबॉलर थे? ये कौन सी टीम से जो है फुटबॉल खेलते थे? ये सेनेगल से फुटबॉल खेलते थे। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा right answer. Clear. FIFA world cup जो है इन्हों फीफा वर्ल्ड कप के अंदर जो है इन्होंने अपने देश के लिए जीत हासिल करी थी दो हज़ार दो के अंदर। क्लियर। अब बात करते हैं सेनेगल की, तो सेनेगल की आपको पता है कैपिटल क्या है? That is धाकर, ठीक है। और यहाँ की जो करेंसी है that is West African franc, West African जो है आपकी फ्रैंक इसकी करेंसी है। और प्रेसिडेंट यहाँ के कौन है? That is Macky Sall, Macky Sall. FIFA की आपको पता होना चाहिए, फीफा के जो चेयरपर्सन है उनका नाम क्या है? That is Gianni Infantino, Gianni Infantino. FIFA जो होने वाला है दो हज़ार बाईस का कहाँ पे होने वाला है? कतर के अंदर, ठीक है। सो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। <clears throat> कौन सी स्टेट ने, कौन सी स्टेट को जो है सिक्स कंसेक्यूटिव ईयर के अंदर बेस्ट ऑर्गन डोनेशन का अवार्ड मिला है? लगातार छठे वर्ष में अंगदान में सर्वश्रेष्ठ राज्य किसे घोषित किया गया है? और ये राज्य घोषित किया है नेशनल ऑर्गन National organ and tissue transplantation organisation ने नोटो ने जो है इसको घोषित किया है और ये राज्य है आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु को घोषित किया गया है, लगातार छठे साल जो है इन्होंने टॉप किया है ऑर्गन डोनेशन में। चेन्नई की बात करते हैं तो Chennai is the Tamil Nadu की बात करते हैं तो Chennai is the capital. Edappadi K Palaniswami यहाँ के क्या हैं, सीएम हैं और बनवारी लाल पुरोहित जो हैं यहाँ के गवर्नर हैं। यहाँ का मुदुमलाई नेशनल पार्क है, मुकुर्थी नेशनल पार्क है, इंदिरा गांधी जिसे आप क्या कहते हैं अन्नामलाई नेशनल पार्क है, गिंडी नेशनल पार्क देखने को मिलता है, Gulf of Mannar marine national park और पालनी हिल्स जो है आपको देखने को मिलता है। और जो आपका ये नोटो है that is national organ and tissue transplantation organisation, जो किसके अंडर काम करती है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ सर्विसेज के अंदर काम करती है, ministry of health and family welfare के अंदर। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के जो मिनिस्टर हैं वो कौन है हमारे, वो हमारे मिनिस्टर हैं that is doctor Harshvardhan. Doctor Harshvardhan जो हैं वो कहाँ से सांसद हैं, that is the that is the from the Chandni Chowk, Chandni Chowk in the Delhi, वहाँ से सांसद हैं। तो आंसर इसमें Tamil Nadu is the correct answer. कौन सी एयरलाइन ऐसी पहली इंडिया की एयरलाइन बनी है जो लेह लद्दाख के अंदर जो है आपका जो सामान लेके भी जाएंगी, मालवाहक भी बनेगी, तो वो बनी है आपकी spice jet. Spice jet is the correct answer, spice jet, clear. और लेह से सभी देश के कंट्री को जो है जोड़ेगा, पहली एयरलाइन बनी है हमारे इंडिया की। और इन्होंने दिल्ली से लेह तक का जो है अभी क्या दिल्ली से लेह तक का जो है सफ़र अभी क्या जो है कैरी किया था, तेरह टन जो है सामान जो है यहाँ पे पहुँचा था लेह के अंदर, क्लियर। और जो स्पाइस जेट है, स्पाइस जेट की अगर मैं बात करता हूँ, जो आपका जो स्पाइस जेट है, स्पाइस जेट की एक डेडिकेटेड कार्गो आर्म है जिसे हम क्या कहते हैं spice express, spice express, clear. और इनका जो गया था that is Boeing seven three seven, ये फ्रेटर गया था आपका इस रूट से, क्लियर। और इसके अंदर जो है आपका जैसे pharmaceutical, fresh fruits, vegetables, flowers, perishable goods, medical equipments, ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ से हम ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। और स्पाइस जेट की अगर हम बात करते हैं तो स्पाइस जेट जो है 2004 में बनी थी, गुरुग्राम इसके हेडक्वार्टर हैं और अजय सिंह जो है यहाँ के चेयरमैन एंड एमडी हैं, किसके, आपके स्पाइस जेट के। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। इनमें से जो है किसने प्रतिभूति बाजार परीक्षक स्मार्ट कार्यक्रम की शुरुआत करी, that is security market trainer programme की शुरुआत किसने करी है, तो ये करी है सेबी ने। आंसर इसमें क्या बनेगा, SEBI is the correct answer. SEBI, what is SEBI, security exchange board of India is the right answer, clear. SEBI का फुल फॉर्म ये है, सेबी 1998, 1988 में बना था, पावर इनको 1992 में मिली थी। और सेबी के हेडक्वार्टर इज मुंबई, अजय त्यागी यहाँ के क्या हैं, आपके चेयरपर्सन हैं, क्लियर।
अब बात क्या यहाँ पे यह है कि सिक्योरिटी मार्केट ट्रेनर प्रोग्राम का एम क्या है, इन्वेस्टर एजुकेशन की प्रॉपर तरीके से पैसा कहाँ पे इन्वेस्ट करना है उसके लिए एजुकेशन अवेयरनेस फैलाना इसका जो है मेन एम है। Clear, this is very very important. अब बात कर सकते हैं हम यहाँ पे अभी जो है एक वीक अभी हमने सेलिब्रेट किया था, that is that is the world investor week. World investor week जो है हमने सेलिब्रेट किया था और इसके अंदर जो है हम अवेयरनेस, इन्वेस्टर एजुकेशन, प्रोटेक्शन सारी चीज़ें हम प्रमोट कर रहे हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे जो है आपके international organisation of security commission, इन्होंने जो है ये डे मनाया था। International organisation of security commission इन्होंने डे मनाया था। इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? That is Paul P Andrews, Paul P Andrews, clear. और हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मैड्रिड के अंदर, मैड्रिड स्पेन के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। क्लियर, याद रखिए आपको। और से भी मैंने आपको बता ही दिया है, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। पहला edition health care future summit का जो होने जा रहा है 6 से 8 December को कौन से शहर के अंदर? हेल्थ केयर फ्यूचर समिट का पहला संस्करण 6 से 8 December 2020 तक आयोजित किया जाएगा कौन से शहर में? तो ये आयोजित किया जाएगा दुबई के अंदर। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा right answer, Dubai is the correct answer, answer is one option. Secretary general organisation of Islamic cooperation के किन्हें नियुक्त किया गया है? इस्लामिक सहयोग संगठन के महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? उनका नाम है हिसेन ब्राह्मिन हिसेन ब्राहिम ताहा, हिसेन बराहिम ताहा। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, क्लियर। और यूनाइटेड नेशन की एक जो है आपकी आ, मतलब एक second in largest inter government organisation है, ये आपको पता होना चाहिए, इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन जो है ये। और इसके जो हेडक्वार्टर हैं इस्लामिक इस्लामिक कॉपरेशन के, तो ये हेडक्वार्टर हैं आपके that is Jeddah, Jeddah Saudi Arabia, Jeddah Saudi Arabia इसके हेडक्वार्टर हैं, ठीक है। और इंडिया इस्लामिक कॉपरेशन का मेंबर नहीं है, ये भी आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। प्रधानमंत्री मोदी ने अभी एक प्रगति मीटिंग को रिसेंटली चेयर किया है, तो ये कौन सी मीटिंग थी? So now what is Pragati? Pragati का मतलब क्या होता है? Proactive governance, proactive proactive governance and timely implementation, proactive governance and timely implementation, ये जो है इसका जो मीटिंग का नाम है। और ये जो है मीटिंग इसीलिए करी गई थी ताकि प्रॉपर तरीके से हम रिव्यू कर सकें, मल्टीपल प्रोजेक्ट्स चला सकें, ग्रीवेंसेस प्रोग्राम्स कर सकें, इस चीज़ के लिए ये मीटिंग हुई थी। और ये तैंतीसवीं मीटिंग थी, थर्टी थर्ड तैंतीसवीं मीटिंग थी आपको देखने को मिली थी। और इस प्रोजेक्ट का जो कॉस्ट था 1.1 लाख करोड़ था, 1.41 लाख करोड़ देखने को आपको मिला था, जिसमें बहुत सारी स्टेट्स जैसे उड़ीसा, महाराष्ट्र, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, ये बहुत सारे जो है हमने स्टेट्स को कवर इसमें किया था। और ये जो प्रोजेक्ट है आपके मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, DPIIT, ठीक है, पावर मिनिस्ट्री, ये सारे जो हैं इसको लगाएंगे। आंसर इसमें 33 is the correct answer.
नेक्स्ट है देव दीपावली महोत्सव। देव दीपावली महोत्सव जो है ये कौन से शहर में देखने को आपको मिला? देव दीपावली महोत्सव का मतलब क्या होता है कि भगवानों की Diwali, that is Diwali of gods. इसको हम क्या कहते हैं? Diwali of gods. Clear. और ये कहाँ पे देखने को मिला था? वाराणसी के अंदर देखने को आपको मिला था। The festival of lights of gods. Clear. और ये हमेशा फेस्टिवल कब मनाया जाता है? कार्तिक पूर्णिमा के अंदर, कार्तिक पूर्णिमा के अंदर। क्लियर। और कब कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? वाराणसी उत्तर प्रदेश के अंदर। और जब फुल मून होता है हिंदू मंथ का तब ये सेलिब्रेट किया जाता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए बी सी ऑप्शन बनेगा। वाराणसी कहाँ का शहर है? यूपी के अंदर एक शहर है जी। यूपी की कैपिटल क्या है? लखनऊ। आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं और योगी आदित्यनाथ यहाँ के सीएम हैं। और ये और बात कर सकते हैं यूपी स्टेट की। यूपी में दुधवा नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है और आपका नरोड़ा थर्मल पावर स्टेशन भी देखने को आपको मिलता है। आंसर इज सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट है डेविड डेविड चार्ल्स प्राउज, ठीक है, इनका हाल ही में देहांत हो गया है। ये कि, किस फील्ड से जो है बिलोंग करते थे? ये एक एक्टर थे, अभिनेता थे। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा, अभिनेता थे। Answer is B option. हाया हायाबुसा टू स्पेसक्राफ्ट जो है ये एक्सपेक्टेड कर रहे हैं कि साउथ ऑस्ट्रेलिया के अंदर यानी कि दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया पहुंचेगा December 6 को और वहां से सॉइल सैंपल लेगा। किस एस्ट्रॉयड के, कौन से एस्ट्रॉयड के जो है ये सैंपल लेगा? ये हायाबुसा दो अंतरिक्ष यान ये आपके सैंपल लेगा, दैट इज रिएगू के। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा, रियोगो के जो है सैंपल कलेक्ट करेगा वहां से। क्लियर। और ये जो हायाबुसा टू प्रोजेक्ट है ये किसके द्वारा ऑपरेट किया जा रहा है? जाक्सा द्वारा, that is Japanese Japanese space agency द्वारा जो है इसको जो है ऑपरेट किया जा रहा है। और ये इसका जो ऑब्जेक्टिव है हायाबुसा टू के, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं कि प्रॉपर तरीके से आपको मल्टी मल, जो है यहाँ पे multi spectral cameras, infrared spectrometer, thermal infrared imager, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लगी हुई हैं और प्रॉपर तरीके से हम जो है इन चीज़ों को वहाँ पे एस्ट्रॉयड को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो this is important question. Answer इसमें क्या बनेगा? B option, Ryugu is the right answer. Next है माउंट माउंट इली लेवेट it's Lewotolok, Lewotolok, mount mount Eli लो, लेवोटोलोक जो हाल ही में इरप्ट हुआ, फटा, वो किस देश का आपका जो है वॉल्केनो है? तो ये इंडोनेशिया का वॉल्केनो है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अब बात करते हैं इंडोनेशिया में भी कौन से आइलैंड के ऊपर है ये आइलैंड है एक, ये आइलैंड का नाम क्या है? That is Lembata. Lembata island के ऊपर देखने को आपको मिलता है। ठीक है, इंडोनेशिया की अगर हम बात करते हैं तो इंडोनेशिया की जो कैपिटल है वो है जकार्ता। ठीक है, इंडोनेशियन रुपया रुपया ये जो है इनकी करेंसी है। और जोको विदोदो, जोको विदोदो जो है यहाँ की क्या है आपकी जो है प्रेसिडेंट है, जोको विदोदो यहाँ के प्रेसिडेंट है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, Indonesia is the correct answer.
कौन सी कंट्री अप्रैल से लेके सितंबर 2021 तक हमारे देश में एफडी करने वाली जो है बिगेस्ट सोर्स बना है, हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा पैसा उन्होंने लगाया है एफडीआई में, तो वो है Singapore. Singapore is the correct answer. Clear. Singapore के बाद यूएस आता है, यूएस के बाद जो है आपका मॉरिशस वगैरह देखने को आपको मिल जाते हैं, बट आपको मेन पता होना चाहिए, द मेन इज द जो है आपका US. Clear. US sorry main is the Singapore and second is the US, बस इसको और पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो ये पता होना चाहिए आपको। क्लियर। अब बात करते हैं यहाँ पे आपके एफडीआई की। What is FDI? FDI क्या होता है? जब भी लॉन्ग टर्म के लिए पैसा हमारी मार्केट में लगाया जाता है और जो हमारे देश के लिए एसेट क्रिएट करके जाता है। Now what is asset? जैसे अगर आपकी रोड्स बना दी, ठीक है, और जैसे आपकी मेट्रोज बना दी, आपकी ब्लू जो है आपकी दैट इज़ जो हमारी जो भी कोई एरोप्लेन बना दिया, एयरपोर्ट्स बना दिए, मतलब हमारे देश के लिए एसेट क्रिएट करके जाएंगे, तो इसको हम क्या कहते हैं, आपका लॉन्ग टर्म आपकी इन्वेस्टमेंट एफडी कहते हैं। क्लियर। और इसके साथ साथ आपको दो तीन चीज़ें पता होनी चाहिए। DPIIT, that is called आपका department of promotion of industry and internal trade. ये आपका डिपार्टमेंट जो है इसके सेक्रेटरी कौन है? ये है गुरु प्रसाद महापात्रा। गुरु प्रसाद महापात्रा जो हैं इनके जो हैं सेक्रेटरी हैं, और ये किस डिपार्टमेंट के अंदर काम करता है? सॉरी मिनिस्ट्री के अंदर, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के अंदर जो है काम करता है, ministry of commerce and industry. और हमारे ministry of commerce and industry के मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? महाराष्ट्र। क्लियर। आंसर इसमें Singapore is the right answer. किन्हें अपॉइंट किया गया है brand ambassador as a BAFTA breakthrough India initiative के लिए? BAFTA breakthrough India initiative के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे अपॉइंट किया गया है? म्यूजिक जो है composer that is A R Rahman को अपॉइंट किया गया है BAFTA breakthrough initiative in India. Clear. और ये फिल्म, गेम्स और टेलीविजन इंडिया को जो है प्रमोट करता है, टैलेंट को प्रमोट करता है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा, A R Rahman is the correct answer. पहले इंडियन जो है ग्लोबल सीईओ बने हैं बाटा कंपनी के। बाटा जो है आपका शू कंपनी है जो, उसके जो है ब्रांड ग्लोबल सीईओ कौन बने हैं? तो वो बने हैं संदीप कटारिया। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, Sandeep Kataria is the correct answer. Bata की अगर हम बात करते हैं तो इसके जो ग्लोबल हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ के हैं? That is the Lausanne. Lausanne जो है आपके स्विट्जरलैंड के अंदर, और नाइनटीन नाइनटी, एटीन नाइन्टी फोर के अंदर जो है ये आपका बना था, जो बाटा कंपनी बनी थी। ठीक है, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा correct answer. Avian influenza disease का आउटब्रेक जो है हमें कौन सी कंट्री में देखने को आपको मिला है? एवियन इन्फ्लुएंजा रोग का प्रकोप किसके कंट्री के अंदर देखने को मिला है? जापान के अंदर देखने को आपको मिला है। अब now what is avian influenza? Avian influenza को हम बर्ड फ्लू भी आप कह सकते हो, ठीक है। और ये तीन वायरसेस के कारण देखने को आपको मिलता है, वो कौन कौन से हैं? H five N one, H seven H seven N nine और एक होता है H nine N two. Clear. ये तीन आपके जो हैं आपके वायरसेस होते हैं, जिसमें सबसे जो, जो डेंजरस होता है डेंजरस होता है पोल्ट्री फॉर्म में वो होता है H five N one is the सबसे डेंजरस वाला, ठीक है। This is very dangerous. Bird flu भी कह देते हैं और एवियन फ्लू भी इसको कहा दिया जाता है। सो आंसर इसमें जापान। जापान की जो कैपिटल है वो है टोक्यो, ठीक है। आंसर इज सी ऑप्शन. तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी आपको मैं बता दूं आज रात को नौ बजे जो है हमारी आ, क्लास आएगी, हमारी मैराथन क्लास होगी जीएस की, और जो बेस्ट थाउजेंड करंट अफेयर हैं हमारे बेस्ट थाउजेंड करंट अफेयर वो मंडे को नौ बजे नाइन ए एम हमारी क्लास आएगी, उसमें भी बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो देखना मत भूलना उन क्लासेस को, ठीक है। बाकी आपको सारी जानकारी जो है, कई बार यूट्यूब से नोटिफिकेशन नहीं आती तो आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। यहाँ पे dr vipan goyal के नाम से यहाँ पे जो है एटी नाइन थाउजेंड के आसपास जो है बच्चे यहाँ पे मेरे साथ जुड़े हुए हैं। प्लस इंस्टाग्राम के ऊपर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं dr vipan goyal के नाम से। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is the ten thousand M C Q course, ऐसी हमारा G S course. Ten thousand M C Q course के अंदर हमने चैप्टर वाइज प्रॉपर तरीके से एमसीक्यू डिस्कस किए हैं, टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज। और जीएस कोर्स के अंदर जो है हमारा थियरी टॉपिक है, इसके अंदर हमने थियरी कोर्स को डिस्कस किया है, टॉपिक को बहुत डिटेल में डिस्कस किया है। तो इन दोनों कोर्सेज को आप परचेज कर सकते हो कहाँ से, Study IQ ऐप से। तो करना क्या है आपको, Study IQ की ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे आप डाउनलोड करेंगे होम पेज के ऊपर आपको नजर आएगा यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन दबाएंगे तो व्यू ऑल को जैसे ही दबाएंगे तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको जीएस कोर्स दिखेगा और तीसरे चौथे नंबर के ऊपर ही आपको ten thousand M C Q by Vipan sir भी नजर आ जाएगा, ठीक है। तो जो कोड है इसके अंदर वो लगाइए और डिस्काउंट लीजिए। जीएस कोर्स के अंदर आपका कोड है वी आई पी फाइव हंड्रेड, तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर भी एक कोड लगाना है जो आपको स्क्रीन के ऊपर ब्लिंक कर रहा होगा। अगर आपको कुछ भी डाउट आता है रिगार्डिंग कोर्स, रिगार्डिंग पेमेंट, कुछ भी, तो आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर मैसेज कर सकते हैं, तो आप मुझसे जानकारी ले सकते हैं। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care, bye bye.